तो आज हम बात करेंगे बच्चों एक नए चैप्टर की, और वो चैप्टर है हमारा CLASSIFICATION OF ELEMENTS AND PERIODICITY IN PROPERTIES। That means हम एलिमेंट्स को क्लासिफाई करेंगे और उनकी पीरियोडिक प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ेंगे। बात क्लियर है? तो इस यूनिट के अंदर हम और क्या पढ़ेंगे? इस यूनिट में हम पढ़ेंगे उन एलिमेंट्स का हिस्टोरिक डेवलपमेंट क्या था, किस तरह वो डिराइव हुए, उनकी क्या हिस्ट्री थी, उन सबको हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। सेकंड, उनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस क्या थे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ एलिमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे हम। मॉडर्न पीरियोडिक लॉ क्या था, मेंडलीव पीरियोडिक लॉ क्या था, ये सब चीज पढ़ेंगे हम। कुछ पीरियोडिक CLASSIFICATION देखेंगे हम कि किस तरह चीजें ऊपर से नीचे आने पे इंक्रीज होती है नहीं होती, पीरियोडिक टेबल में एलिमेंट्स की प्लेस कहाँ करते हैं, ये सब चीजें हम यहाँ पढ़ेंगे। और कुछ यहाँ हम पढ़ेंगे केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट्स हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। बात क्लियर है? तो इन सब के बारे में आज हम डिटेल में इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आपने चैप्टर का नाम देखा होगा CLASSIFICATION OF ELEMENTS। तो सबसे पहले आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि एलिमेंट्स को क्लासिफाई करने की क्या जरूरत पड़ी? अगर हम एलिमेंट्स को क्या क्लासिफाई नहीं करते तो क्या हम उनकी स्टडी नहीं कर पाते क्या? बिल्कुल, ये एक वैलिड क्वेश्चन है। इसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं। सपोज हमारे पास ये 10 बुक्स हैं और इस 10 बुक्स में से हमसे कोई कह दे कि आप 11th क्लास की केमिस्ट्री की बुक निकाल के लाइए, तो आप बहुत इजीली निकाल के दे देंगे। बिल्कुल आपको इन 10 बुक्स में से उस केमिस्ट्री बुक को निकालने में बिल्कुल जोर नहीं आएगा, आप बहुत इजीली कह देंगे कि ये 11th क्लास की केमिस्ट्री की बुक है। बट अगर आपको ये 10 बुक ना देके एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी दे दी जाए जहां पर रैंडमली बुक अरेंज हो रखी है और आपको कह दिया जाए कि अब मुझे 11th क्लास के केमिस्ट्री की बुक ला के दीजिए, तो क्या आप उसको इतना इजीली कर पाएंगे? नहीं, ये बहुत डिफिकल्ट टास्क हो जाएगा। बिल्कुल बच्चों, बहुत डिफिकल्ट टास्क हो जाएगा कि आप इतने सारी बुक्स में से एक 11th क्लास की केमिस्ट्री की बुक निकाल के दे सको, नहीं हो पाएगा इतना इजीली। तो इसके लिए क्या किया जाएगा बच्चों, अगर उन्हीं सभी बुक्स को एक वेल्ड मैनर में अरेंज कर दिया जाए, दैट मींस ये 10th की बुक्स होगी, ये 11th की बुक्स होगी, ये 12th की बुक्स होगी, ऐसे करके सबको अरेंज कर दिया जाए और फिर आपसे कहा जाए कि आप मुझे 11th क्लास की केमिस्ट्री की बुक ला के दीजिए, तो आप बहुत इजीली उस बुक को ला के दे देंगे। बात क्लियर है? दैट मीन्स अगर हमने बुक को वेल अरेंज किया है तो हमें कोई भी बुक के लिए कह दिया जाए तो हम बहुत इजीली उसको निकाल सकते हैं, बहुत इजीली उसको लेके आ सकते हैं। इसी तरह हम जब एलिमेंट्स की बात करते हैं तो एलिमेंट्स भी हमारे पास बच्चों केवल 5-6 तो है नहीं, एलिमेंट्स भी हमारे पास बहुत सारे हैं। अभी हम आगे चल के देखेंगे हमारे पास 118 एलिमेंट्स अब प्रेजेंट टाइम में क्या हो चुके हैं, डिस्कवर हो चुके हैं। तो दैट मीन्स हमारे पास एलिमेंट्स भी बहुत ज्यादा नंबर में है। तो इतने ज्यादा नंबर में एलिमेंट होने की वजह से हमें उनका CLASSIFICATION जरूरी था, जिससे हम उनके बारे में डिटेल्ड स्टडी कर सकें। बात क्लियर है यहां तक?
ठीक है, हमें यह पता लग गया कि हमने एलिमेंट को CLASSIFICATION क्यों किया। बात क्लियर है। अब हम देखते हैं कि पीरियोडिक CLASSIFICATION स्टार्ट कब हुआ, कब ये ओरिजिनेट हुआ और किसने इसे ओरिजिनेट किया, कब पीरियोडिक टेबल का फॉर्मेशन स्टार्ट हो चुका था। दैट मींस एलिमेंट को क्लासिफाई करना स्टार्ट हो चुका था। अब उसके बारे में पढ़ते हैं। So periodic table formation start in 1789 by Antoine Lavoisier. Antoine Lavoisier एक साइंटिस्ट थे जिनने 1789 के अंदर क्या किया था, सबसे पहले एलिमेंट को क्लासिफाई करना स्टार्ट कर दिया था और उनने बेस रखा था कि एलिमेंट्स को मेटल्स, नॉन मेटल्स, गैसेस, इनके आधार पर उन एलिमेंट को क्लासिफाई किया जाए। बात क्लियर है आपको? और उस टाइम तक केवल 33 एलिमेंट्स ही डिस्कवर किए जा चुके थे। मतलब जब लेवाइजर ने इन सबको अरेंज करना स्टार्ट किया था, CLASSIFICATION स्टार्ट किया था, उस टाइम केवल 33 एलिमेंट्स ही ऐसे थे जो डिस्कवर किए जा चुके थे। बट जब बात आई 1865 की, तो 1865 तक पहुँचते पहुँचते एलिमेंट्स जो डिस्कवर हो रखे थे उनका नंबर डबल हो गया। दैट मीन्स उस समय 63 एलिमेंट डिस्कवर हो चुके थे। और अगर मैं प्रेजेंट के टाइम पर बात करूँ तो आपको सभी को पता है कि 118 एलिमेंट ऐसे हैं जो डिस्कवर किए जा चुके हैं और ये प्रोसेस अभी भी कंटिन्यू चालू है। सो, इतने सारे एलिमेंट्स होने की वजह से ये बहुत डिफिकल्ट था कि उनको इंडिविजुअली स्टडी की जाए, उनके बारे में इंडिविजुअली स्टडी की जाए। तो हमें इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए साइंटिस्ट ने एक सिस्टमेटिक वे दिया। इसलिए सिस्टमेटिक वे दिया कि हम उन एलिमेंट को एक बहुत सिस्टमेटिक वे में क्लासिफाई कर सकें, जिससे उनकी स्टडी बहुत अच्छे से की जा सके। बात क्लियर है यहाँ तक? तो सबसे पहले लेवोइजर आया था, उसने अपने मेटल नॉन मेटल गैसेस के बेसिस के ऊपर एलिमेंट को क्लासिफाई कर दिया था। पर उस समय बहुत कम एलिमेंट ऐसे थे जो डिस्कवर किए जा चुके थे। तो जैसे जैसे एलिमेंट बढ़ने लगे तो हमें उनको भी क्लासिफाई करना था। तो लेवोइजर के बाद आया एक German chemist John Dobereiner. John Dobereiner ने जो अर्ली 1800s में क्या बोला, उनने एक आइडिया दिया था ट्रेंड्स का। ट्रेंड्स कौन सी? प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट्स की। दैट मींस अगर एलिमेंट को कुछ सर्टेन प्रॉपर्टीज के हिसाब से जमा दिया जाए तो वो एक पीरियोडिक टेबल का फॉर्मेशन कर देंगे, ऐसा डॉबेराइनर ने बोला था। बट 1800s के अंदर उसने वो ट्रेंड दे नहीं पाया कि कौन सा ट्रेंड ऐसा होगा जिसके हिसाब से सारे एलिमेंट को क्लासिफाई कर दिया जाए। तो उसने और स्टडी करना स्टार्ट किया बच्चों। तो जैसे ही वो 1829 तक पहुँचा तो 1829 के अंदर उनने तीन तीन एलिमेंट्स का एक ट्रायड्स बनाया, तीन तीन एलिमेंट्स का एक ग्रुप बनाया जिसको उन्होंने कहा ट्रायड्स। और उन एलिमेंट को उनने इस तरह जमाया जिससे उनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज में सिमिलरिटीज आ जाए। That means by 1829 he noted a similarities among the physical and chemical properties of the several groups of three element called triads. That means Dobereiner ने क्या कहा था, तीन तीन एलिमेंट्स का एक ग्रुप बनाया था जिसको उन्हें ट्रायड्स कहा था।
अब बात करूं कि इन ट्रायड्स का लॉ क्या था, मतलब किस क्राइटेरिया पे उनने ये ट्रायड्स बनाए थे। Notice that the middle element of each of the triads had an atomic weight about half of the atomic weight of the other two. उसने क्या बोला था कि जो मेरा सेंट्रल वाला एलिमेंट होगा उसका एटॉमिक वेट जो होगा वो बाकी दो एलिमेंट्स के एटॉमिक वेट के सम के हाफ होगा। दैट मींस अगर थर्ड वाला जो मेरा एलिमेंट है उनका एटॉमिक वेट को मैं सम करके उसका हाफ कर दूं तो वो अब ऑलमोस्ट अबाउट जो सेंटर वाला एलिमेंट होगा उसका एटॉमिक नंबर आ जाएगा। बात क्लियर है? अब इसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं। सो, आप यहां पर एक टेबल देख पा रहे होंगे बच्चों। इस टेबल में आप देख पा रहे हैं कि एक साइड तो मेरे एलिमेंट दिए गए हैं जैसे कि लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, और दूसरी साइड उनके एटॉमिक वेट दिए गए हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं लिथियम का 7 दिया हुआ है, सोडियम का 23 दिया हुआ है और पोटेशियम का 39 दिया हुआ है। सो, यहां पर आप देख पा रहे हैं बच्चों मिडिल एलिमेंट है मेरा, इसके अंदर उस एलिमेंट का एटॉमिक वेट कितना है बच्चों, 23 है। दैट मींस अगर मैं फर्स्ट और थर्ड एलिमेंट that means 7 plus 39 करूं और इसका हाफ कर देता हूं, दैट मींस तो मुझे 23 मिल जाएगा बच्चों। बिल्कुल, दैट मींस डॉबेराइनर ने क्या बोला था, डॉबेराइनर ने यही बोला था बच्चों कि जो मिडिल एलिमेंट होगा उसका एटॉमिक वेट जो होगा वो एटॉमिक वेट फर्स्ट और थर्ड एलिमेंट के एटॉमिक वेट को सम करके अगर उसका हाफ कर देंगे तो ऑलमोस्ट उसी के बराबर होगा। इसी तरह अगर मैं बात करूं कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम और बेरियम की, तो यहां भी आप देख सकते हो बच्चों इन तीन एलिमेंट है और इनका एटॉमिक वेट इधर साइड में दिया हुआ है। तो एटॉमिक वेट को आप देख के पता लगा रहे हो कि अगर मैं फर्स्ट और थर्ड एलिमेंट के एटॉमिक वेट को सम करके उसका हाफ कर देता हूं तो मुझे मिडिल एलिमेंट का एटॉमिक वेट मिल जाएगा। और इसी तरह का सिमिलरली जो ट्रायड था, इसी तरह का सिमिलर ट्रेंड हम इन तीन एलिमेंट्स में भी देख सकते हैं, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। अगर आप इसको भी चेक करोगे तो मिडिल एलिमेंट का जो एटॉमिक वेट होगा वो हाफ ही आ रहा होगा, ऑलमोस्ट हाफ होगा फर्स्ट और थर्ड एलिमेंट के एटॉमिक वेट से। बात क्लियर है आपको यहां तक? Also the properties of the middle element were in the between those of the other two members. That means जो मिडिल वाले एलिमेंट की जो प्रॉपर्टीज होगी वो भी ऑलमोस्ट इन दोनों फर्स्ट और थर्ड एलिमेंट के प्रॉपर्टीज के बीच में ही होगी, मतलब इन दोनों से कोई सिमिलरिटी रखती होगी। बात क्लियर है? Since Dobereiner's relationship referred to as the law of triads, Dobereiner का जो रिलेशनशिप था उसको लॉ ऑफ ट्रेड्स भी कहा जाता है, लॉ ऑफ ट्राइड्स भी कहा जाता है। बात क्लियर है? ये जो वर्क डोबेराइनर ने किया था ये बहुत कम एलिमेंट ऐसे थे जिनके ऊपर अप्लाई हो चुका हो पाया, इसकी वजह से इसे आगे जाके डिसमिस कर दिया गया, इसे नहीं माना गया क्योंकि बहुत कम एलिमेंट के ऊपर ये अप्लाई हो रहा था। दैट मीन्स हमें जैसे जैसे एलिमेंट बढ़ रहे थे तो हमें जरूरी था कि हमें CLASSIFICATION और कोई दूसरा तरीके वाला मिले, क्योंकि इससे बहुत कम एलिमेंट ही क्लासीफाई हो पा रहे थे। तो इसके बाद डोबेराइनर के बाद क्या हुआ, एक इंग्लिश केमिस्ट आए जॉन अलेक्जेंडर न्यूलैंड्स।
जॉन अलेक्जेंडर न्यूलैंड्स जो आए थे वो आए थे 1865 के अंदर और उनने दिया था लॉ ऑफ ऑक्टेव्स। बिल्कुल बच्चों, क्या दिया था? लॉ ऑफ ऑक्टेव्स। तो लॉ ऑफ ऑक्टेव्स क्या था बच्चों? लॉ ऑफ ऑक्टेव था कि जो ये न्यूलैंड्स आए थे, न्यूलैंड्स ने एलिमेंट को increasing order of atomic weight के अकॉर्डिंग अरेंज कर दिया और उनने देखा कि जो मेरा फर्स्ट और एट्थ एलिमेंट है वो दोनों आपस में सिमिलर प्रॉपर्टी रख रहे हैं। क्या मतलब हुआ इसका बच्चों कि जब न्यूलैंड्स आए उनने क्या किया, एलिमेंट्स को इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट के ऑर्डर में अरेंज किया और उनने ये देखा कि फर्स्ट और एट्थ एलिमेंट जो है वो सिमिलर प्रॉपर्टीज रख रहे हैं आपस में। बिल्कुल बच्चों, कैसे रख रहे हैं? Similar properties. अगर हम इसको समझना चाहें तो हम इसको म्यूजिकल के जो ऑक्टेव्स होते हैं उनसे बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। जैसे म्यूजिकल ऑक्टेव्स क्या होते हैं, हम पढ़ते हैं सा रे गा मा पा ध नी सा। तो आप देख पा रहे हो जो फर्स्ट नोट है मेरा सा और एट नोट है मेरा सा, दोनों सिमिलर है। इसी तरह न्यूलैंड्स ने भी कहा था कि जो मेरा फर्स्ट और एट्थ एलिमेंट होगा वो क्या होंगे, उन दोनों की प्रॉपर्टीज ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम होगी। बिल्कुल ये कहा था न्यूलैंड्स ने। But the Newlands law of octave seem to be true only for elements up to calcium. But Newland का जो ये लॉ था वो केवल कैल्शियम तक ही अप्लाई हो रहा था, क्योंकि उसके बाद में डी ऑर्बिटल्स के एलिमेंट्स आना शुरू हो गए थे। That means calcium के बाद जब हम आगे मूव कर रहे थे तो वहां पे स्कैंडियम, टाइटेनियम ऐसे ग्रुप आना चालू हो गए थे। That means ऐसे एलिमेंट आना चालू हो गए थे जो डी ऑर्बिटल भी रख रहे थे। बिल्कुल बच्चों, तो वो इसको भी आगे तक नहीं बता पाया। बात क्लियर है? तो न्यूलैंड सब इसको क्लेरिफाई नहीं कर पाया। तो न्यूलैंड्स के बाद नया साइंटिस्ट आया बच्चों, मेंडलीव। बिल्कुल बच्चों, मेंडलीव आया। मेंडलीव ने क्या किया, मेंडलीव 1869 के अंदर एक लॉ दिया for arranging the elements. Elements को अरेंज करने के लिए मेंडलीव ने एक लॉ दिया जिसे कहा गया मेंडलीव पीरियोडिक लॉ। बिल्कुल बच्चों, क्या कहा गया? मेंडलीव पीरियोडिक लॉ कहा गया। जो मेंडलीव ने जो पीरियोडिक लॉ दिया था उसमें उसने बहुत ज्यादा काम किया और एक टाइम तक मतलब 1869 तक उसने 63 एलिमेंट डिस्कवर कर लिए थे। बिल्कुल बच्चों, मतलब मेंडलीव के टाइम पर 63 एलिमेंट ऐसे थे जो डिस्कवर्ड किए जा चुके थे। बात क्लियर है? मेंडलीव पीरियोडिक लॉ क्या बोला बच्चों? Mendeleev periodic law states that the properties of the elements are a periodic function of their atomic weights. That means atomic weight के ऊपर क्या डिपेंड करती है? एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज डिपेंड करती है, ऐसा बोला मेंडलीव ने। That means उसने ये कहा कि थोड़े थोड़े इंटरवल के बाद एटम्स की प्रॉपर्टी सेम होने लगती है। That means Mendeleev ने एलिमेंट्स को हॉरिजॉन्टल रो और वर्टिकल कॉलम में क्या किया, हॉरिजॉन्टल रो और वर्टिकल कॉलम में प्लेस कर दिया। और किस बेसिस पे किया? Increasing order of atomic weight के अकॉर्डिंग उसने एलिमेंट्स को हॉरिजॉन्टल रो में और वर्टिकल कॉलम्स में अरेंज कर दिया। And in such a way that elements with similar properties occupy the same vertical column. और उनको अरेंज कुछ इस तरह किया कि जो एलिमेंट सिमिलर प्रॉपर्टीज रखते हो वो एक ही कॉलम में आ जाएं। क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब ये हुआ, सपोज कोई भी दो एलिमेंट है वो आपस में सिमिलर प्रॉपर्टीज रख रहे हैं तो वो एक ही कॉलम में आ जाएं। इस तरह कुछ मेंडलीव ने एलिमेंट्स को किस क्या किया, प्लेस किया। और किस बेसिस पे किया था? उसने किया था उनकी एटॉमिक वेट के अकॉर्डिंग। बात क्लियर है? Mendeleev arranged the element on the basis of their chemical properties. If they have similar chemical properties, then place them together. Mendeleev ने एलिमेंट्स को उनके एटॉमिक वेट बोल दूं या फिर केमिकल प्रॉपर्टीज बोल दूं, केमिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पर अरेंज किया और ये बात का ध्यान रखा कि जो सिमिलर प्रॉपर्टीज रखते हो उन दोनों को साथ में रखा जाए। बात क्लियर है? But he realized that some of the element did not fit with the his scheme of classification. उसने ये रियलाइज किया कि कुछ एलिमेंट ऐसे भी हैं मेरे जो इस CLASSIFICATION के हिसाब से फिट नहीं बैठ रहे हैं। That means कुछ एलिमेंट ऐसे होंगे जो जिसका एटॉमिक वेट ज्यादा है वो पहले आ रहा है और जिसका एटॉमिक वेट कम है वो बाद में आ रहा है। बात क्लियर है? इसी तरह अगर मैं एग्जांपल की बात करूं तो आप इस पीरियोडिक टेबल में देख पा रहे हैं एक आयोडीन और एक टेलरियम दिया हुआ है। बिल्कुल बच्चों, टेलरियम आपको ग्रुप सिक्स में दिखाई दे रहा है और आयोडीन आपको ग्रुप सेवन में दिखाई दे रहा है। अब मैं इनके एटॉमिक वेट की बात करूं तो एटॉमिक वेट में आप देख पा रहे हैं कि आयोडीन का एटॉमिक वेट कम है जबकि टेलेरियम का एटॉमिक वेट ज्यादा है। बात क्लियर है आपको? That means Mendeleev के हिसाब से तो जिसका एटॉमिक वेट ज्यादा है वो बाद में आना चाहिए था और जिसका एटॉमिक वेट कम है वो पहले आना चाहिए था। बट यहां पर एक एक्सेप्शन दिखाई दे रहा था हमें। बात क्लियर है आपको यहां तक? बट आयोडीन को उसने बाद में क्यों रखा? क्योंकि उसकी सिमिलरिटीज क्लोरीन ब्रोमीन के जैसे मिलती हुई थी, इसलिए उसने आयोडीन को बाद में लिखा। बात क्लियर है? But he ignored the order of atomic weights. उसने एटॉमिक वेट को इग्नोर कर दिया और सोचा कि एटॉमिक मेजरमेंट गलत भी हो सकते हैं, मतलब जो ये एटॉमिक वेट है वो गलत भी हो सकते हैं। बट उसकी, उसने किसको प्रायोरिटी दी? उसने प्रायोरिटी दी सिमिलर प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट्स की। बिल्कुल हमने क्या बोला कि आयोडीन किसकी तरह सिमिलरिटी रख रहा था? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, इनकी जैसी सिमिलरिटीज रख रहा था आयोडीन, इसलिए उसने आयोडीन को बाद में प्लेस किया और टेलरियम को पहले प्लेस कर दिया। जबकि अगर एटॉमिक वेट के हिसाब से जमाने जाएंगे हम तो एटॉमिक वेट के हिसाब से टेलरियम बाद में आना चाहिए था और आयोडीन पहले आना चाहिए था। बात क्लियर है? At the same time keeping his primary aim of arranging the elements of similar properties in the same group, He propose that some of the element were still undiscovered. इस प्रॉपर्टीज को ध्यान में रखते हुए उसने कुछ ऐसे एलिमेंट की प्रॉपर्टीज भी बता दी जो अभी तक डिस्कवर ही नहीं किए, किए गए थे। उसने उन अनडिस्कवर्ड एलिमेंट के लिए उस पीरियोडिक टेबल में कुछ गैप मेंशन कर रखे थे। That means आप देख पा रहे हैं इस पीरियोडिक टेबल में बहुत सारे आपको गैप दिखाई दे रहे हैं। That means Mendeleev ने उन एलिमेंट की भी प्रॉपर्टीज बता दी जो अभी तक डिस्कवर ही नहीं किए गए थे। फॉर एग्जाम्पल आप देख पा रहे हैं गैलिनियम और जर्मेनियम, ये दोनों एलिमेंट उस समय डिस्कवर ही नहीं किए गए थे। That means ये इनका डिस्कवर होना उस समय बाकी था, पर मेंडलीव ने बिल्कुल इन्हीं के अकॉर्डिंग इनकी प्रॉपर्टीज दे दी थी। बिल्कुल बच्चों, इनकी प्रॉपर्टीज दे दी थी और उसने ये तक बता दिया था कि यहाँ पर ये एलिमेंट आने वाला है, पर उस समय ये दोनों एलिमेंट डिस्कवर नहीं हुए थे। और उसने इनका नाम दिया था, एक का नाम दिया था एका एल्यूमिनियम और एक का नाम दिया था एका सिलिकॉन। That means जो इसके नीचे आने वाले एलिमेंट है उनको नाम दिया था एका एल्यूमिनियम और एका सिलिकॉन, और बाद में उन्हें गैलेनियम और जर्मेनियम बोला गया। That means Mendeleev predicted not only the existence of gallium and germanium but also describe some of their general physical properties. बिल्कुल बच्चों, केवल उसने उनको उनके बारे में बताया ही नहीं, उनके बारे में फिजिकल प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज भी उसने पहले ही बता दी थी जब वो डिस्कवर नहीं हुए थे। बात क्लियर है आपको यहां तक? Now we talk about the limitation of periodic table. अब तक हमने पढ़ा कि मेंडलीव ने क्या-क्या दे दिया था। मेंडलीव ने हमें ये दे दिया था कि उसने पहले से ही प्रॉपर्टी बता दी थी जो एलिमेंट डिस्कवर नहीं होते। एटॉमिक वेट के इंक्रीजिंग ऑर्डर में उसने एलिमेंट्स को अरेंज कर दिया था और कुछ ऐसा रखा था कि जो एलिमेंट सिमिलर प्रॉपर्टीज रख रहे हो वो सेम ग्रुप के अंदर लाई करे, that means same column के अंदर हो, सेम वर्टिकल कॉलम के अंदर। बात क्लियर है? अब हम बात करते हैं कि लिमिटेशन क्या थी मेंडलीव पीरियोडिक टेबल की। It could not explain about the position of isotopes. Mendeleev ने आइसोटोप्स की पोजीशन के बारे में कभी जिक्र नहीं किया। हाँ, ये बात अलग है, उस टाइम आइसोटोप को डिस्कवर ही नहीं किया गया था, लेकिन बाद में तो किया गया, पर मेंडलीव ने इसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन हमें नहीं दी। सेकंड में बात करूं तो सेकंड क्या होगा? सेकंड में मेंडलीव ने देखा कि कुछ एलिमेंट ऐसे थे जिनका एटॉमिक वेट ज्यादा था तो फिर भी वो पहले रखे जा रहे थे, और कुछ एलिमेंट ऐसे थे जिनका एटॉमिक वेट कम है वो बाद में रखे जा रहे थे। जैसा कि हमने किसका देखा था, जैसा कि हमने देखा था बच्चों कि आयोडीन और टेलेरियम थे हमारे, उसमें टेलेरियम का एटॉमिक वेट ज्यादा होने के बाद भी वो पहले रखा हुआ था और आयोडीन का एटॉमिक वेट कम होने के बाद भी उसे बाद में रखा गया था, तो इसको भी वो क्लासिफाई नहीं कर पाया, उसने इसे इग्नोर कर दिया था। थर्ड में बात करूं हाइड्रोजन की, मेंडलीव ने हाइड्रोजन को कहीं प्लेस ही नहीं किया, that means उसकी पोजीशन के बारे में नहीं बता पाया। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन के पास मिक्स टाइप की प्रॉपर्टीज थी।
एक तो वो मेटल्स की तरह बिहेव कर रहा था, एल्कली मेटल्स की तरह, और एक वो बिहेव कर रहा था हेलोजन्स की तरह। That means bromine, chlorine, iodine, ये सब देख पा रहे हैं, ये हेलोजन्स हैं, इनकी तरह बिहेव कर रहा था हाइड्रोजन, और एक हाइड्रोजन मेरा एल्कली मेटल की तरह बिहेव कर रहा था। तो मेंडलीव फिक्स नहीं कर पाया कि हाइड्रोजन को हम कहां प्लेस करेंगे। That means Mendeleev can't explain the position of hydrogen atom. बात क्लियर है आपको यहां तक? अब आता है बच्चों स्टोरी में एक ट्विस्ट, और ट्विस्ट क्या आता है, 1913 के अंदर एक नया साइंटिस्ट आए, हेनरी मोजले। बिल्कुल बच्चों, कौन? हेनरी मोजले करके एक 1913 में एक नए साइंटिस्ट आए, और उन हेनरी मोजले ने क्या किया, उनने एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया x ray radiated by different element. बिल्कुल बच्चों, उनने एक्सरे के ऊपर एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया। सो उनने क्या पाया, उनने एक ग्राफ बनाया बच्चों, किस किस के बीच में, frequency of x ray and atomic number के बीच में उनने एक ग्राफ बनाया, और उनने देखा कि उन्हें एक स्ट्रेट लाइन मिल रही है। बिल्कुल बच्चों, आप देख पा रहे हैं कि फ्रीक्वेंसी और एटॉमिक नंबर के बीच में एक ग्राफ बनाया था और वहां पर उन्हें एक स्ट्रेट लाइन फॉर्म होती हुई दिखी, which shows that the atomic number increases, the frequency of X-ray is also increases. क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमारा एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है तो हमारी फ्रीक्वेंसी भी बढ़ रही है। That means उसे यहां से थोड़ा-थोड़ा आइडिया लगने लगा कुछ चीज का। इसको हम बाद में बात करते हैं कि उसने किस चीज का आइडिया लगाया था। अब दोबारा हम देखते हैं कि अगर एक और ग्राफ उसने एटॉमिक मास के साथ बनाया तो वो उसने क्या ऑब्जर्व किया होगा। जैसा कि आप यहां देख पा रहे हैं कि जब उसने एक्सरे फ्रिक्वेंसी का ग्राफ एटॉमिक मास के साथ बनाया तो वहां उसे स्ट्रेट लाइन नहीं मिली बच्चों, बिल्कुल वहां उसे स्ट्रेट लाइन नहीं मिली, वहां उसे कुछ इस तरह की line milli. That means he noticed that the frequency is dependent on atomic number, not on the atomic mass. That means Henry Moseley ने क्या कहा कि जो एक्सरे की जो फ्रीक्वेंसी है वो एटॉमिक नंबर के ऊपर डिपेंडेंट है, एटॉमिक मास के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। That means Moseley says, says that atomic number is more fundamental property than atomic mass. बिल्कुल बच्चों, तो उसने वहां से बताया कि एटॉमिक नंबर एक मोर फंडामेंटल प्रॉपर्टी है, किसके कंपेयर में? एटॉमिक मास के कंपेयर में। बात क्लियर है बच्चों कि हेनरी ने क्या कहा था? बिल्कुल। So he says that element which are placed in periodic table are on the basis of increasing atomic number, not on the increasing atomic weight. तो उसने सारा खेल को बदल दिया। उसने क्या बोला कि पीरियोडिक टेबल के अंदर जो एलिमेंट को प्लेस किया गया है उन्हें increasing order of atomic number के हिसाब से करना चाहिए, ना कि increasing order of atomic mass. बिल्कुल बच्चों, क्योंकि आपने देखा था कि जब हमने फ्रीक्वेंसी ऑफ एक्सरे और एटॉमिक नंबर के बीच में जो ग्राफ बनाया था तो हमें कैसा मिला था बच्चों? हमें एक स्ट्रेट लाइन मिली थी बच्चों, बिल्कुल।
एक स्ट्रेट लाइन मिली थी। दैट मीन्स एटॉमिक नंबर पर पूरा पूरा डिपेंड करता है हमारा क्या, एक्सरे फ्रीक्वेंसी। दैट मीन्स अगर पीरियोडिक टेबल हमें बनानी है तो वहाँ हमें क्या करना पड़ेगा, हम वहाँ हमें इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर के ऑर्डर में एलिमेंट्स को अरेंज करना पड़ेगा। बात क्लियर है आपको यहाँ तक? Similarly the Henry Moseley convert the Mendeleev periodic law into modern periodic law. Henry Moseley ने जो मेंडलीव पीरियोडिक लॉ दिया गया था उसको मॉडर्न पीरियोडिक लॉ में कन्वर्ट कर दिया। एंड क्या बोलता है वो लॉ? ये लॉ बोलता है the physical and chemical properties are the periodic function of their atomic number. बिल्कुल बच्चों, दैट मींस जो हमारी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज होती है किसी एलिमेंट की, वो किसकी पीरियोडिक फंक्शन होती है? एटॉमिक नंबर की। दैट मींस एक इंटरवल के बाद हम देख पा रहे हैं कि दो एलिमेंट्स की जो फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज होगी वो सेम हो जाएगी जब उन्हें एटॉमिक नंबर के हिसाब से अरेंज किया जाएगा। बात क्लियर है आपको यहाँ तक? अब इस मॉडर्न पीरियोडिक लॉ के हिसाब से बहुत तरह के फॉर्मेट दिए गए पीरियोडिक टेबल को बनाने के लिए, बट उनमें से जो सबसे ज्यादा यूज्ड, सबसे ज्यादा मोस्ट वाइडली यूज्ड फॉर्मेट था वो है हमारा long form of periodic table. That means आप यहाँ पर ये पीरियोडिक टेबल देख पा रहे हैं, ये थी हमारी long form of periodic table. So आप क्या देख पा रहे हैं इस पीरियोडिक टेबल में? यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जो हॉरिजॉन्टल रोज है जिसको मेंडलीव ने सीरीज कहा था, उन्हें long form of periodic table में कहा गया पीरियड्स। बात क्लियर है? और जो वर्टिकल कॉलम्स थे उसको यहाँ पर कहा गया था बच्चों ग्रुप्स। बिल्कुल बच्चों, दैट मींस जो हॉरिजॉन्टल रोज है उन्हें कहा गया पीरियड्स और जो वर्टिकल कॉलम आपको दिखाई दे रहे हैं उन्हें कहा गया बच्चों ग्रुप कहा गया उसे। बात क्लियर है? देयर आर सेवन पीरियड्स। यहां पर अगर मैं बात करूं कितने पीरियड्स हैं तो आप देख पा रहे हैं एक दो तीन चार पांच छह सात पीरियड्स यहां पर दिए हुए हैं। और कितने ग्रुप्स दिखाई दे रहे हैं आपको? आपको यहां पर टोटल 18 ग्रुप दिखाई दे रहे हैं। आप देख पा रहे हैं कि आपको 18 ग्रुप दिख रहे हैं यहाँ पे। बात क्लियर है? Here we see that the number of elements are different. That means अगर मैं बात करूं अलग-अलग पीरियड्स की तो मुझे कुछ पीरियड्स में तो बहुत कम नंबर में एलिमेंट दिख रहे हैं और कुछ पीरियड्स ऐसे हैं जहां पर मुझे बहुत ज्यादा नंबर में एलिमेंट दिख रहे हैं। तो मैं बात करता हूं कौन से पीरियड में कितने एलिमेंट हैं। आप फर्स्ट पीरियड के अंदर देख पा रहे हैं कि यहां पर दो ही एलिमेंट मुझे दिखाई दे रहे हैं, बट अगर मैं सेकंड पीरियड की बात करूं तो सेकंड पीरियड में मुझे आठ एलिमेंट दिखाई दे रहे हैं। देख पा रहे हैं आप कि मुझे आठ एलिमेंट दिखाई दे रहे हैं। इसी तरह अगर मैं थर्ड पीरियड की बात करता हूं तो थर्ड पीरियड में भी मुझे आठ एलिमेंट दिखाई दे रहे हैं। बिल्कुल बच्चों, फोर्थ पीरियड में आप देख पा रहे हैं, फोर्थ पीरियड में बच्चों 18 एलिमेंट प्रेजेंट है। बिल्कुल कितने प्रेजेंट हैं? 18 एलिमेंट प्रेजेंट हैं, क्योंकि बीच में यहाँ पर ये डी ब्लॉक जो होते हैं हमारे वो एलिमेंट भी यहाँ इंक्लूड हो चुके हैं। इसी तरह मैं फिफ्थ पीरियड की बात करूं तो फिफ्थ में भी मुझे 18 एलिमेंट ही दिखाई दे रहे हैं। बिल्कुल बच्चों, फिफ्थ में भी मुझे 18 एलिमेंट दिखाई दे रहे हैं।
अब मैं बात करता हूं सिक्स्थ पीरियड की। सिक्स्थ पीरियड के अंदर बच्चों एलिमेंट्स का नंबर बढ़ के हो जाता है 32। क्यों हो जाता है 32? क्योंकि वहां पर एक पोजीशन ऐसी है जहां पर बीच में लेंथेनॉइड्स भी आ जाते हैं। That means जो एफ ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं वो भी इंक्लूड हो जाते हैं मेरे यहाँ पर सिक्स्थ पीरियड के अंदर। इसी तरह अगर मैं सेवंथ पीरियड की बात करूं तो सेवंथ पीरियड में भी मेरे 32 एलिमेंट्स होते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर एफ ब्लॉक एलिमेंट्स ही आ जाते हैं जिन्हें एक्टिनॉइड भी कहा जाता है। बात क्लियर है? तो आप देख पा रहे हैं कि कुछ पीरियड ऐसे हैं जहां पर बहुत कम नंबर में क्या है मेरे पास एलिमेंट्स हैं, और कुछ पीरियड ऐसे हैं जहां पर बहुत ज्यादा अमाउंट में एलिमेंट प्रेजेंट है। बात क्लियर है? जैसे 2, 8, 18, 18, 32, 32, इन सब नंबर को कहा जाता है बच्चों मैजिक नंबर। बिल्कुल क्या कहा जाता है? मैजिक नंबर कहा जाता है इन सब नंबर्स को। क्यों ऐसा मैजिक नंबर क्यों कहा जाता है इन्हें? इनमें क्या कोई मैजिक होता है? उनको भी अब हम बात करते हैं कि इन्हें मैजिक नंबर क्यों कहा जाता है। Because elements with similar properties repeats after the interval of 2, 8, 8, 18, 18, 32, 32. Due to this they are called magic number. क्या बोला मैंने बच्चों कि अगर किसी एलिमेंट से मैं उसके जस्ट नीचे वाले एलिमेंट की तरफ मूव करूंगा तो इतने ही इलेक्ट्रॉन का ऐड करना पड़ेगा, तो मैं जस्ट उसके नीचे वाले एलिमेंट के ऊपर पहुंच जाऊंगा जिसकी प्रॉपर्टीज बिल्कुल सेम होगी ऊपर वाले एलिमेंट से। बात क्लियर है? फॉर एग्जाम्पल इसमें हम एक एग्जाम्पल से बात करते हैं। सपोज मैंने कोई भी एक रैंडम एलिमेंट की बात करता हूं। If we add the magic number to the atomic number of that element, then you get the atomic number of element which is just below it. क्या बोला मैंने बच्चों? सपोज इस पूरी पीरियोडिक टेबल में से मैं कोई भी एक रैंडम एलिमेंट पिक करता हूं और उस एलिमेंट के एटॉमिक नंबर के अंदर अगर मैं रेस्पेक्टिव मैजिक नंबर को ऐड कर दूं तो मुझे उसके जस्ट नीचे वाले एलिमेंट का एटॉमिक नंबर पता लग जाएगा। फॉर एग्जांपल एक, एक हाइड्रोजन एटम लेते हैं। आप देख पा रहे हैं मैंने एक हाइड्रोजन एटम ले लिया है। हाइड्रोजन एटम का एटॉमिक नंबर होता है 1, और अगर उसके अंदर मैं मैजिक नंबर का ऐड कर देता हूं, मैजिक नंबर कौन सा होगा यहाँ पे 2, अगर यहाँ पर मैं मैजिक नंबर को ऐड कर देता हूं तो मुझे लिथियम मिल जाता है। That means, और उसका क्या होगा एटॉमिक नंबर, उसका एटॉमिक नंबर होगा 3। बात क्लियर है? That means hydrogen का एटॉमिक नंबर के अंदर मैंने मैजिक नंबर को ऐड किया तो मुझे लिथियम का एटॉमिक नंबर मिल गया जो कि 3 होता है। इसी तरह मैं बात करूं कि अगर मुझे लिथियम से सोडियम का एटॉमिक नंबर पता करना है तो लिथियम का एटॉमिक नंबर हमको पता है बच्चों 3 होता है, उसके अंदर हमने मैजिक नंबर ऐड करना है तो मैजिक नंबर यहाँ क्या ऐड करेंगे हम 8, यहाँ हमने 8 ऐड किया तो हमें क्या मिल गया, सोडियम मिल गया बच्चों। और सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है 11। जैसे हमने क्या बोला था, हमने बोला था कि अगर लिथियम के अंदर हम मैजिक नंबर को ऐड कर देते हैं तो जस्ट उसके नीचे वाले एलिमेंट का एटॉमिक नंबर मिल जाता है। तो लिथियम का क्या था बच्चों? एटॉमिक नंबर थ्री था और उसमें हमने मैजिक नंबर एट को ऐड कर दिया तो हमें इलेवन मिल चुका है। बात क्लियर है? और हमने यहाँ पर मैजिक नंबर एट ही क्यों लिया? क्योंकि उससे नीचे तक आने में हमें एट एलिमेंट्स का रास्ता तय करना पड़ेगा। बिल्कुल आठ एलिमेंट बाद वो हमारा नया एलिमेंट वहां पर आ जाएगा। इसी तरह मैं बात करूं कि मुझे सोडियम से पोटेशियम जाना है तो मैं क्या करूंगा, सोडियम के एटॉमिक नंबर के अंदर मैं आठ मैजिक नंबर का ऐड कर दूंगा। That means magic number eight जो होगा हमारा उसको ऐड कर दूंगा तो मुझे पोटेशियम का एटॉमिक नंबर मिल जाएगा जो कि होगा 19। इसी तरह मैं बात करूं पोटेशियम से रुबिडियम जाना है मेरे को, तो पोटेशियम से रुबिडियम जाने के लिए क्या करेंगे, पोटेशियम का जो एटॉमिक नंबर होगा उसके अंदर हम मैजिक नंबर का ऐड कर देंगे और मैजिक नंबर यहाँ कितना होगा 18। बिल्कुल बच्चों, यहाँ हम 18 का ऐड कर देंगे तो हम कहाँ पहुंच जाएंगे, रुबिडियम के ऊपर पहुंच जाएंगे। That mean जिसका एटॉमिक नंबर 37 होगा। तो इस तरह हम किसी भी एलिमेंट को चूज करके हम कोई भी मैजिक नंबर ऐड करके, कोई भी मतलब उसका रेस्पेक्टिव मैजिक नंबर ऐड करके उसके जस्ट नीचे वाले एलिमेंट का एटॉमिक नंबर फाइंड आउट कर सकते हैं। बात क्लियर है कि क्यों इन्हें मैजिक नंबर कहा जाता है? चलो इसी तरह हम एक और एग्जांपल लेते हैं। सपोज अब मैं लेता हूं एक कॉपर एलिमेंट। बिल्कुल आप देख पा रहे हैं ये कॉपर एलिमेंट मैंने ले लिया है। अब इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है बच्चों? कॉपर का एटॉमिक नंबर होता है 29। बात क्लियर है? अब हमें कॉपर से मूव करना है सिल्वर की तरफ। बात क्लियर है? सिल्वर की तरफ जाना है तो हमें यहां पर क्या करना पड़ेगा, हमें यहां पर एक मैजिक नंबर ऐड करना पड़ेगा। अब हमें नहीं पता कि वो मैजिक नंबर क्या होगा, तो जैसे ही आपको पता है कि हम फोर्थ पीरियड से फिफ्थ पीरियड की तरफ मूव कर रहे हैं, और जब हम फोर्थ पीरियड से फिफ्थ पीरियड की तरफ मूव करते हैं तो हमें मैजिक नंबर लेना होता है 18। बिल्कुल बच्चों, तो अगर मैं कॉपर के एटॉमिक नंबर के अंदर इस 18 को ऐड कर देता हूं तो मुझे सिल्वर का एटॉमिक नंबर मिल जाएगा। और कितना होगा वो? वो होगा 47। आप देख पा रहे हैं कि मैंने कॉपर के एटॉमिक नंबर के अंदर 18 जो है मेरा मैजिक नंबर है उसको ऐड कर दिया तो मुझे सिल्वर का एटॉमिक नंबर मिल गया जो कि है 47। बात क्लियर आपको? सो आई होप आप सबको ये समझ में आया होगा कि किस तरह हमने मैजिक नंबर का यूज सीखा, किस तरह साइंटिस्ट ने एलिमेंट को क्लासिफाई किया, किस तरह डिराइव कर रहे थे। बात क्लियर है? तो ये था एक जनरल इंट्रोडक्शन हमारा CLASSIFICATION OF ELEMENTS का। इसी तरह हम धीरे-धीरे आगे जाके इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज, फिजिकल प्रॉपर्टीज, इन सबको पढ़ेंगे, जो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। Thank you.